भारत में जारी रहेगी सजाए मौत, सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने अहम फैसला देते हुए साफ कर दिया कि भारत में मृत्युदंड की सजा जारी रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने दो एक से बहुमत मिलने के बाद मौत की सजा को कायम रखने का फैसला कर दिया। न्यायमूर्ति कुरियन जोसेफ ने इसकी समीक्षा करने को कहा था। न्यायमूर्ति दीपक गुप्ता और हेमंत गुप्ता ने मौत की सजा को सही माना। जानकारी के अनुसार छत्तीसगढ़ में ट्रिपल हत्या के आरोप में सजा पा चुके आरोपी के मामले की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सुनाया है। आरोपी छुन्नलाल वर्मा को कोर्ट ने मृत्युदंड की सजा सुनाई थी। मामले की सुनवाई के दौरान आरोपी ने मौत की सजा को कम करने की मांग की थी। इससे पहले भी सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ब्रिटेन, कई लैटिन अमेरिकी देशों और ऑस्ट्रेलियाई राज्यों से मृत्युदंड खत्म किया जाना भारत के कानून से इसे खत्म किए जाने का कोई आधार नहीं है। निर्भया मामले की मौत की सजा पाए चार दोषियों में से तीन की पुनर्विचार याचिका खारिज करने वाली शीर्ष अदालत ने कहा था कि जब तक दंड संहिता में मृत्युदंड का प्रावधान है, तब तक उचित मामलों में मौत की सजा देने के कारण अदालतों को गैर कानूनी काम करने का दोषी नहीं ठहराया जा सकता।